प्रेंड्स वल्कम एंड वल्कम बेक तो माई चैनल मैं एक और प्रोड़क आपके लिए लेकर आई हूँ जो की है जियोर्डानी गोल्ड का और वो है कॉम्पेक्ट यार हम लोग मीकप लगाने में प्राइमर लगाते हैं फांडेशन लगाते बीबी क्रीम या सीसी क्रीम वह दूप की वज़से हमारी स्कीन में ओल स्वेटिंग शुरू होगा और उसकी वज़से हमारा पूरा मेकप को केकी हो जाएगा तो उसके लिए हमें क्या चाहिए हमें चाहिए एक अच्छा वाला कॉम्पेक्ट आज मैं प्रोड़क्ट रिव्यू करने वाली हूँ जियो तो यह मेरा फिवरेट वाला कॉम्पेक्ट है और इसका जो लुक है वह भी काफी ज्यादा अच्छा है और यहां पे चोटुसा मिरर दिया हुआ है और विच पंच दिया हूँ और मैंने इसे काफी ज्यादा यूज कर लिया है तो फंच थोड़ा सा गंदा हो चुपा है इ यह देखो क्या मस्त फिनिश है और कलर भी कुछ अलग नहीं लगने वाला है आपके जो ऑईल है उसे यह काफी ज्यादा कंट्रोल करता है और यह इसका जो लाइफ है ना वो एक टू नाइन अवर्स अर्राम से अपके फेस पे चिपक के रहता है मतलब इतना ज्यादा स्वेटिंग नहीं होने देता है अपके फेस पे सेवन तू नाइन अवर्स अर्राम से चलता है यह वाला इसमें दो शेड अवेलेबल है एक है लाइट और एक है नीचरल तो यह वाला जो है वो नीचरल कलर है अगर आपको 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 स्कीन काफी ज चाहिए कि आपको वही प्रोड़क मिले तो कोड के लिए मैं यहाँ पे स्क्रीन पे या नीचर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका जो कोड है वो मैं आपको दे दूंगी और अगर आपको औरी फिल्म के प्रोड़क लेने है तो पर्टिकुलर कोई डिलर के पास से ही ले स जा दूंगी तो ऑईली स्कीन वाले हैं उनके लिए यह वाला कॉमपेक्ट ना काफी ज्यादा अच्छा रहता है इसमें इसमें जो है वो एस्पीफ फिफ्टी है तो आपकी स्कीन को सन बन से यह काफी ज्यादा प्रोटेक्ट रखने वाला है तो इसका प्राइज है पंद कभी कभी तो भी चल जाएगा यह कैसे इवन टोन बना देता है और आपकी स्कीन पर बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है कि कुछ लगाया हुआ है और काफी ज्यादा स्मूध टेक्श्यर देता है तो मस्ट इसे पर्चेस कीजिए और अगर आप इसे यूज कर रहे हो तो क इसे ही कुछ इंट्रस्टिंग के वीडियो के साथ मैं आपको नेक्स टाइम मिलती हूँ तिल दन बाई बाई सीवें टेक केर